नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 7 नवंबर 2022 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है सोमवार का है, शुभकृत नाम संवत्सर है, सूर्य का दक्षिणायन चल रहा है, शरद ऋतु है, कार्तिक महीना है, कृष्ण पक्ष की चौदह तिथि है, नक्षत्र अश्विनी है, योग सिद्धि है। दिन का जो करण है वह वणी है और जो रात का करण है वह विष्टि है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा दोपहर एक बजकर चौंतीस मिनट से लेकर दो बजकर अट्ठावन मिनट तक और अभिजित मुहूर्त दोपहर ग्यारह बजकर छियालीस मिनट से लेकर बारह बजकर चौंतीस मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजित मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा सुबह सात बजकर अट्ठावन मिनट से लेकर नौ बजकर बाईस मिनट तक और यमगंड काल सुबह दस बजकर चालीस मिनट से लेकर बारह बजकर दस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है यह चंद्रमा मेष राशि में भ्रमण करेगा। आज के दिन शुक्र और शनि का केंद्र योग भी होने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आपके के सप्तम भाव में स्थित शुक्र के साथ आपके दशम भाव का जो शनि है वह केंद्र योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में बहुत सारे ग्रह बैठे हुए हैं जैसे कि रवि, शुक्र, बुध और केतु, और दिनांक आठ तारीख को ग्रहण भी होने जा रहा है। तो आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण बात, अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है और ये तकरार थोड़ी बढ़ भी सकती है। घर के जो लोग हैं उनके साथ भी प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। खुद पर संयम रखना इस संपूर्ण वीक में बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। किसी भी प्रकार के अगर आपके सामने प्रलोभन आते हैं तो सोच समझकर डिसीजन लेना काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के षष्ठ भाव में से शुक्र के साथ आपके भाग्य भाव का जो शनि है वह केंद्र योग करने जा रहा है। आपके षष्ठ भाव में बहुत सारे ग्रह हैं जैसे कि रवि, शुक्र, बुध, केतु और आपके व्यय भाव में चंद्र और राहु का भ्रमण चल रहा है। तो आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। स्वास्थ्य के बारे में अगर कोई तकलीफ है या अगर इसके बारे में कोई भी अगर आपको सिग्नल संकेत मिलते हैं तो ज़रूर उस पर काम कीजिए। उसी प्रकार जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर के जो लोग होंगे उनसे भी आपको सजग रहना ज़्यादा आवश्यक होगा। आज के दिन स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना महत्वपूर्ण होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के अष्टम भाव और आपके अष्टम भाव में से शनि के साथ आपके पंचम भाव का जो शुक्र है वह केंद्र योग करने जा रहा है। आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण बात, अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय इस संपूर्ण वीक में बिल्कुल भी नहीं लेना। आपके जो निर्णय हैं वो चूक सकते हैं। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर भी मिसअंडरस्टैंडिंग होने की संभावना बहुत ही ज़्यादा बन रही है। उसी प्रकार इस वीक में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण पैसे के मामला में जो ट्रांजैक्शन होंगे, खर्चे होंगे, इन्वेस्टमेंट होगी, वो बिल्कुल भी नहीं करना। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आप ही के चतुर्थ भाव में से शुक्र के साथ आपके सप्तम भाव का जो शनि है वह केंद्र योग करने जा रहा है। तो आपके लिए आज का जो दिन है महत्वपूर्ण साबित होगा। जैसे कि आपका जो संपूर्ण जो इंटरेस्ट है वो आपके घर के जो लोग हैं, फैमिली के जो लोग हैं उनमें रहता है। तो उसी के संदर्भ में छोटे मोटे प्रॉब्लम या कॉम्प्लिकेशन इस संपूर्ण सप्ताह में आने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बन रही है, तो ध्यान रखिए। उसी प्रकार आपके घर के जो महिला सदस्य रहेंगे उनके साथ आज के दिन छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, बस उसी के ऊपर आपको ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आप ही के तृतीय भाव में स्थित शुक्र के साथ आपके षष्ठ भाव का जो शनि है वह केंद्र योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है थोड़ा महत्वपूर्ण साबित होगा। खास करके आज के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय जिसके वजह से आपके जीवन की दिशा ही बदल जाए, थोड़ा सा ध्यान दीजिए। उसी प्रकार छोटे मोटे कोई भी डिसीजन आज के दिन बिल्कुल भी नहीं लेना। अगर आपको कहीं बाहर घूमना फिरना है तो स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के द्वितीय भाव में से शुक्र के साथ आपके पंचम भाव का जो शनि है वह केंद्र योग करने जा रहा है। स्वास्थ्य के बारे में ध्यान रखिए। उसी प्रकार आपके जो खर्चे रहेंगे या फिर इन्वेस्टमेंट रहेगी उसी के बारे में भी आपको थोड़ा चौकन्ना रहना होगा। रिस्क लेके कोई भी आर्थिक जो व्यवहार है वो बिल्कुल भी नहीं करना इस सप्ताह में, इस सप्ताह में ये बात ध्यान में रखना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि।
तुला राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में से शुक्र के साथ आपके चतुर्थ भाव का जो शनि है वह केंद्र योग करने जा रहा है। बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके अगर आप किसी अगर, अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है और वह काफ़ी बढ़ भी सकती है। इन संपूर्ण सप्ताह में आपको इस चीज़ों पर ध्यान देना काफ़ी ज़्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार आप, आपके घर के जो बुजुर्ग व्यक्ति रहेंगे उनके साथ आज छोटी मोटी बातों को लेकर लड़ाई हो सकती है, तकरार हो सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आप ही के व्यय भाव में से शुक्र के साथ आपके तृतीय भाव का जो शनि है वह केंद्र योग करने जा रहा है। काफ़ी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके दिन जो है काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेसफुल हो सकता है। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है और यह तकरार थोड़ी बढ़ भी सकती है। घर के जो लोग हैं उनके साथ भी आपके जो ताल्लुकात है वो आज के दिन नॉर्मल नहीं रहेंगे। आने वाले दो से तीन दिनों में इन चीज़ों पर ध्यान रखना काफ़ी ज़्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार ये जो संपूर्ण सप्ताह है वो आपके लिए स्ट्रेसफुल साबित हो सकता है। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आप ही के लाभ भाव में स्थित शुक्र के साथ आपके द्वितीय भाव का जो शनि है वह केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर छोटी मोटी बातों लेकर बातों को लेकर मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है। पैसे के मामलात में भी आने वाले दो से तीन दिनों में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण ट्रांजैक्शन बिल्कुल भी नहीं करना, आपकी जो अंदाज़ है वो चूक सकते हैं। उसी प्रकार आने वाले सप्ताह में आपको आपके जो भी खर्चे रहेंगे उस पर नियंत्रण रखना आवश्यक होगा। स्वास्थ्य के बारे में भी परेशानियां हो सकती हैं, तो ध्यान रखिए, स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान रखना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आप ही के राशि में से शनि के साथ आपके दशम भाव का जो शुक्र है वह केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान रखना आवश्यक होगा। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। सबसे महत्वपूर्ण बात, आने वाले सप्ताह में जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर के जो लोग होंगे, वहाँ पर के जो वरिष्ठ होंगे, उनके साथ आपकी तकरार हो सकती है, तो ध्यान रखिए, खुद पर संयम रखना आवश्यक होगा। स्वास्थ्य के बारे में भी ध्यान रखना आवश्यक होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के भाग्य भाव में से शुक्र के साथ आपके व्यय भाव का जो शनि है वह केंद्र योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है महत्वपूर्ण साबित होगा। खास करके आज के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना। आपके घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। उसी प्रकार स्वास्थ्य के बारे में भी ध्यान देना इस संपूर्ण सप्ताह में बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। इस संपूर्ण सप्ताह में ऐसे कोई भी अगर आप निर्णय लेते हो जिसकी वजह से आपके जीवन की दिशा ही बदल जाए, इस प्रकार के निर्णय आगे जाके गलत साबित होंगे, तो थोड़ा सा सोच समझ कर ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आप ही के अष्टम भाव में स्थित शुक्र के साथ आपके लाभ भाव का जो शनि है वह केंद्र योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है महत्वपूर्ण साबित होगा। स्वास्थ्य के बारे में तकलीफें या फिर उसके कुछ संकेत आज के दिन आपको मिल सकते हैं, ज़रूर उस पर काम कीजिए। उसी प्रकार आने वाले सप्ताह सप्ताह में स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार आपके जो पैसे के ट्रांजैक्शन रहेंगे, खर्चे रहेंगे, उसके पर भी थोड़ा सा आपको सावधान रहना आवश्यक होगा। तो दोस्तों, ये था दिनांक 7 नवंबर 2022 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।